So hey there, I am Shivay and you are on sasta explainer. दोस्तों आज जिस मूवी को हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं उसका नाम है रॉन्ग टर्न 2, जो कि रिलीज हुई थी ईयर 2007 में। मूवी का पहला पार्ट अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चाहो तो उसे देख सकते हो। चलिए ज्यादा देर न करते हुए हम explaination स्टार्ट करते हैं, परंतु उससे पहले दोस्तों मुझसे बात वगैरह करना चाहते हो या फिर मुझे देखना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हो। मेरे insta का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मूवी स्टार्ट होती है और हम एक लड़की को देखते हैं। दोस्तों एक्चुअल में ये एक एक्ट्रेस है और अपने किसी शूट की तरफ ये जा रही है। रास्ते में इनका मैनेजर इन्हें रास्ता भी गाइड कर रहा होता है, परंतु इसी बीच हम देखते हैं पता नहीं कैसे उस बंदी की कॉल कट जाती है। वो कॉल को चेक करने के लिए जब अपना फोन उठाती है तो उसका ध्यान रोड से हट जाता है और इसी बीच उसके सामने कोई आ गया जिसका उसकी कार से एक्सीडेंट हो जाता है। तो वो बंदी अपनी गाड़ी को रोकती है और उतर करके उसे चेक करने जाती है। हालांकि वो उसकी हेल्प करना भी चाहती थी, परंतु अगले ही सेकंड हम क्या देखते हैं, वो घायल बंदा अचानक से उठ करके उसके होंठों को काट लेता है और काट कर खाने लगता है। यहाँ पर वो बंदी काफी ज्यादा डर जाती है और बहुत ज्यादा पेन में भी थी, तो वो जल्दी से अपनी कार की तरफ भागती है, परंतु वो अपनी कार तक पहुंच पाती इससे पहले ही वहां पर कोई और आ जाता है। दोस्तों इन्हें देख करके लग रहा था कि ये कोई नॉर्मल इंसान नहीं है। हालांकि आप इन्हें पिछली मूवीज में भी देख चुके हैं, परंतु आप इनका इंट्रोडक्शन नहीं जानते होंगे। तो पहले मैं आपको इनके बारे में बता दूं। इसमें से जो पहले वाला बंदा था इसका नाम है सॉटूथ। इसका नाम सॉटूथ इसलिए है क्योंकि ये अपने ही दांतों को दीवारों में रगड़ा करता था, जिस वजह से इसके जो दांत है वो बहुत बुरी तरह से खराब हो गए और तभी इसका नाम सॉटूथ पड़ा। और जो दूसरा बंदा था इसका नाम है थ्री फिंगर। एक्चुअली इसका नाम थ्री फिंगर इसलिए है क्योंकि इसने अपने ही दो फिंगर्स को अपने ही दांतों से काट करके खा लिया था। अब इसके पास फिलहाल तीन ही फिंगर बची है, इसलिए इसका नाम थ्री फिंगर है। और इसके अलावा एक कैरेक्टर और है, वो जब आपके सामने आएगा तब हम उसके बारे में आपको बताएंगे। खैर यहाँ पर वो लोग उसे पकड़ लेते हैं, जिसके बाद थ्री फिंगर उससे बीच से फाड़ देता है और उसका एक एक पार्ट लेकर के ये दोनों ही अपने घर की तरफ निकल जाते हैं। और अगले सीन में हमें वो जगह दिखाई जाती है जहां पर ये एक्ट्रेस जा रही थी। एक्चुअल में ये एक रियलिटी शो था जिसमें इन लोगों को खतरों का सामना करना था और इसीलिए ये लोग इस जंगल में आए थे शूट के लिए, परंतु वो एक्ट्रेस अभी तक यहाँ पर नहीं पहुंची। लेकिन हम यहाँ पर देखते हैं इनकी बहुत बड़ी लापरवाही कि वो लोग उस एक्ट्रेस की तलाश नहीं करते हैं कि आखिर वो गई कहाँ, और ये लोग उन्हीं की टीम में से एक बंदी मारा को उसकी जगह लेने को बोलते हैं। और फाइनली इनके सिक्स कंटेस्टेंट पूरे हो जाते हैं। और यहीं पर हमें एक रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर दिखाया जाता है जो कि इन्हें टास्क देगा। दोस्तों इसका नाम डेल है और ये इन्हें पहला टास्क देता है कि इन्हें जंगल में जाकर के अपने लिए खाना ढूंढना है। और दोस्तों इस चीज के लिए इन्होंने पूरे जंगल में कैमरे फिट कर रखे हैं और इसके साथ साथ उन्होंने उन कंटेस्टेंट के बॉडी में भी कैमरे फिट कर रखे हैं ताकि इन्हें उनकी मूवमेंट की लाइव रिपोर्ट मिल सके। इसी बीच हम डेल को देखते हैं जो कि जंगल में वापस जाता है कैमरास को चेक करने के लिए। तभी जो उसका माउंटेन स्कूटर होता है उसे किसी ने तीर मार करके पंचर कर दिया था और वो कुछ समझ पाता इससे पहले ही उस पर भी कोई तीर मारने लगता है। उससे बच करके वो किसी तरह से एक पेड़ के पीछे छुपा, लेकिन वो जैसे ही छुपता है उसके सामने से एक बड़ी सी एक्स आकर लगती है डेल जैसे ही थ्री फिंगर को देखता है, वो अपनी नाइफ निकाल करके सीधा थ्री फिंगर की तरफ फेंकता है और फॉर्चुनेटली वो नाइफ थ्री फिंगर को लग भी जाती है। परंतु दोस्तों यहाँ पर हम देखते हैं कि थ्री फिंगर को इसका कोई भी असर नहीं होता। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि उसे असर क्यों नहीं हुआ, तो ये चीज आपको इसके अगले पार्ट में समझ में आएगी, क्योंकि यहाँ पर मैं बता दूंगा तो आपका सस्पेंस खत्म हो जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं डेल को जैसे ही वो मुड़ता है, पीछे से कोई उसे मारकर बेहोश कर देता है। यहाँ पर दूसरी तरफ हम देखते हैं माइकल नाम के एक बंदे को, जो कि इस शो का मेन डायरेक्टर होता है। वो अपने शो को किसी भी तरह से हिट करना चाहता था, तो इसके लिए वो एक नया तरीका निकालता है, जिसमें वो दो कंटेस्टेंट को बोलता है कि तुम्हें जंगल में ही इंटीमेट होना है, जिससे कि लोग जब ये देखेंगे ना तो मेरा शो पक्का पॉपुलर हो जाएगा। परंतु उनमें से जो बंदा होता है वो इस बात के लिए नहीं मानता और वो वहां से चला जाता है। लेकिन उस लड़की को माइकल की बात समझ में आ जाती है, तो वो इस चीज के लिए हाँ भी बोल देती है। तो माइकल और वो दोनों वहीं पर इंटीमेट होने लगते हैं, जिसकी वो वीडियो भी बनाते हैं। यहाँ पर दूसरी तरफ हम मारा को देखते हैं, जिसे उसके टास्क की एक हिंट मिल गई थी और वो इस हिंट को फॉलो करते करते अपने उस टास्क को कंप्लीट भी कर लेती है। परंतु जब वो वापस आ रही थी तो उसने अपने बॉयफ्रेंड माइकल को उस लड़की के साथ इंटीमेट होते हुए देख लिया, जिस वजह से वो बेचारी बहुत टूट जाती है। यहीं पर दूसरी तरफ हम एम्बर और जॉन्सी नाम के दो कंटेस्टेंट को देखते हैं, जो कि अपने टास्क को ढूंढते ढूंढते एक जगह पर पहुंचते हैं और यहाँ पर फाइनली उन्हें खाना मिल भी जाता है। तो वो लोग उसे अपने साथ लेकर वहां से जाने लगते हैं और दूसरी तरफ मारा वापस जाने का रास्ता ढूंढते ढूंढते एक कैबिन के पास पहुंचती है। हालांकि उस घर में कोई होता तो नहीं है, परंतु वहां पर कई सारे अजीबोगरीब म्यूटेंट टाइप के लोगों की पिक्स होती हैं। अब दोस्तों इनके बारे में भी जान लो कि अभी तक आप जिन्हें देख रहे थे ना, ये उनका ही घर है और ये जो फोटोज हैं ये उनकी ही फैमिली की फोटो है। एक्चुअल में ये लोग कैनिबल्स हैं और इंसानों का हंट करके उन्हें खाते हैं। खैर वो लोग जब यहाँ की चीजों को चेक कर रहे थे तभी उन्हें अजीब तरह की रोने की आवाज सुनाई देती है। वो लोग जब पास के रूम में देखते हैं तो यहाँ पर उन्हें वही म्यूटेंट माँ और बेटी दिखाई देती है। एक्चुअल में माँ की इस समय डिलीवरी का टाइम हो गया है और भाई साहब हम देखते हैं कि वो माँ वहीं पर अपने बच्चे को जन्म दे देती है, जो कि उन्हीं की तरह एक म्यूटेंट था और देखने में काफी ज्यादा क्रीपी लग रहा था। इसके बाद वो वहां से भाग पाती इससे पहले ही वो जो लड़की थी वो उन्हें देख लेती है और उन्हें मारने के लिए उनकी तरफ बढ़ती है। ये लोग किसी तरह से अपनी जान बचा करके उनके ही एक रूम में अपने आप को लॉक कर लेते हैं। एक्चुअल में ये उनका रूम नहीं, उनका टॉयलेट था और वो म्यूटेंट अंदर ना आए, जिसके लिए वो लोग उस दरवाजे पर कई सारा सामान लगा देते हैं। परंतु उन्हें पता था कि ज्यादा देर तक ये चीज उन्हें बचा नहीं पाएगी और बचना है तो उन्हें कैसे भी करके यहाँ से निकलना पड़ेगा, जिसके लिए वो हेल्प लेते हैं उनके ही टॉयलेट की कॉकपिट से, जिसकी हेल्प से वो लोग किसी तरह से वहां से बाहर आते हैं। लेकिन जब वो लोग वहां से भाग रहे थे तो इतने में ही उनकी फैमिली का जो लीडर होता है, अर्थात जो उसके फादर होते हैं, वो उन्हें देख लेते हैं और उनका पीछा करने लगते हैं।
भागते भागते वो एक एक्स को मारा की तरफ फेंकते हैं, जो कि अनफॉर्चुनेटली मारा के सर पर जा लगती है और वो वहीं पर अपना दम तोड़ देती है। इसके बाद वो उस एक्स को उसके सर से वापस निकालते हैं और सीधा भागते हैं दूसरी लड़की की तरफ। और जो नीना है वो किसी तरह से उनसे बचते हुए एक जगह पर छुप जाती है। हालांकि फादर होता वहीं पर है, परंतु वो उसे ढूंढ नहीं पाता। इतने में ही एक ट्रक वहां पर आता है जिसके आगे मारा को बांधा गया था। खैर वो वहां पर आ तो जाती है, जिसके बाद वो फादर को अपने साथ चलने के लिए कहती है। फादर भी नीना को छोड़ करके उनके साथ चले जाते हैं। खैर उनके जाने के बाद नीना भी वहां से निकल जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं माइकल को, जो अभी अभी इंटीमेट होकर के उठा है। यहाँ पर वो लड़की अपनी ड्रेसिंग्स को वापस फेयर कर पाती, इससे पहले ही यहाँ पर वो म्यूटेड लड़की आ जाती है, जो कि उसे मारने के लिए उसकी तरफ भागती है। जिसके बाद वो उसकी कमर पर बहुत सारे चाकू से स्टैब करती है। और दोस्तों उसने इतने ज्यादा स्टैब किए थे कि इस बात का अंदाजा यही देख करके आप लगा सकते हो कि उस बंदी की जो स्पाइन थी वो तक साफ साफ नजर आने लगी थी। कैमरा स्विच होता है वापस डेल की तरफ, जिसकी अभी अभी ही आंख खुली है और वो अपने आप को कहीं पर उल्टा बंधा हुआ पाता है। वो अपने सामने थ्री फिंगर को देखता है, जो कि उनकी ही टीम के एक मेंबर को काट करके शाम के डिनर की तैयारी कर रहा था। अब यहाँ पर एक ही खतरा है, वो है थ्री फिंगर। तो मौका अच्छा देख करके डेल अपने आप को किसी तरह से आजाद करता है और थ्री फिंगर के साथ फाइट करने लगता है। और पूरी सीरीज में मुझे सबसे डेयरिंग बंदा अपना डेल ही लगा, क्योंकि वो इसके साथ बखूबी फाइट भी करता है, जो कि पूरी सीरीज में कोई भी इनके साथ नहीं कर पाया। और ना सिर्फ लड़ता है, जिसके बाद वो उसे उसकी ही गन से शूट भी कर देता है। यहाँ पर दूसरी तरफ हम माइकल को देखते हैं, जो वापस आया है अपनी वैन में, और यहाँ पर वो पूरे जंगल का हाल चाल लेना चाहता है कि आखिर उसके कंटेस्टेंट है कहाँ कहाँ पर। परंतु इतने में ही जो उसकी वैन थी, आ वैन नहीं बोलेंगे तो ट्रक है, तो जो उसकी ट्रक थी वो चल पड़ती है। माइकल को लगा कि शायद ऑलरेडी उनकी टीम का कोई बंदा बैठा होगा जो कि ट्रक को चला रहा है, तो वो इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देता और अपने काम में लग जाता है। परंतु इतने में ही हम देखते हैं कि वो जो म्यूटेंट फैमिली का ओनर था ना, वो आकर के माइकल को बहुत मारता है और वो इतना मारता है इतना मारता है जिससे माइकल बेहोश हो जाता है। और कैमरा वापस स्विच होता है नीना की तरफ, जो कि भागते भागते एम्बर और जेसन के पास पहुंची है। यहाँ पर वो उन्हें सारी घटना बताती है, परंतु वो लोग उसकी बात पर बिलीव ही नहीं करते। पर तभी उनकी नजर पड़ती है उस मीट पर जिसे वो लोग अभी तक खा रहे थे। उसमें एक टैटू बना हुआ था और ये टैटू उसी लड़की का था जिसे आपने मूवी के स्टार्टिंग में देखा था। एक्चुअल में वो एक एक्ट्रेस थी, तो उसे लगभग सभी लोग जानते थे। और मेरे भाई कोई भी जानवर हो वो टैटू तो बनवाने जाएगा नहीं ना, तो ये देख करके उन्हें क्लियर हो जाता है कि अभी तक वो एक इंसान का मांस खा रहे थे। अब ये देख करके वो लोग नीना की बात पर बिलीव कर लेते हैं, तो वो उसकी बात मान करके वहां से भागने लगते हैं और सीधा पहुंचे उसी ट्रक के पास। अब यहाँ पर कोई नहीं है तो वो लोग काफी ज्यादा डर जाते हैं और ये डिसाइड करते हैं कि वो पेपर मिल की तरफ जाएंगे, शायद वहां पर कोई ना कोई पक्का होगा। और दूसरी तरफ हम देखते हैं डेल को, जो कि घूमते फिरते एक कैबिन में आकर रुकता है और यहाँ पर उसे मेनार्ड मिलता है। दोस्तों इस बंदे को आप जानते होंगे, मैंने पार्ट फर्स्ट के एंड में बोला था कि इस बंदे के बारे में आपको पार्ट सेकंड में पता चलेगा। तो मेनार्ड जब यहाँ पर बैठा होता है तो डेल उससे उन म्यूटेंट्स के बारे में पूछता है, जिस पर वो बताता है कि वो कभी म्यूटेंट नहीं हुआ करते थे। एक समय पर वो भी इंसान थे, परंतु यहाँ के जो पास की पेपर मिल है उससे निकलने वाले केमिकल की वजह से वो लोग ऐसे हो गए हैं और इसके बाद से ही उनकी फैमिली आगे बढ़ रही है। खैर यहाँ तक तो अपना मैनार्ड कुछ भी नहीं करता, परंतु जब उसे पता चला कि डेल ने थ्री फिंगर को मार दिया है तो वो उस पर भड़क उठता है और उसे मारने की कोशिश करता है। दोस्तों यहाँ पर उसने बताया कि थ्री फिंगर कोई और नहीं बल्कि मैनार्ड का ही बेटा है और यही वो बात थी जो कि पार्ट फर्स्ट में नहीं बताई गई थी। यहाँ पर डेल किसी तरह से उस पर ओवरकम करता है और उसके कपड़ों में डायनामाइट डाल करके वहाँ से भाग जाता है, जिसके बाद एक बड़ा सा ब्लास्ट हुआ और मैनार्ड के चिथड़े उड़ जाते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं उन बंदों को जो कि उस जंगल से भाग रहे थे, परंतु तभी उन्हें कुछ क्रीपी सी आवाज सुनाई देती है, जहां पर इन्हें वही म्यूटेंट लड़की और उसका भाई मिलता है। अब देखते ही वो लोग इन पर अटैक कर देते हैं और नीना ऐसी कंडीशन देख करके उन्हें अकेला ही छोड़कर वहां से भाग गई। लेकिन खैर वो लोग किसी तरह से अपनी जान बचाते हैं उनसे और वहां से भागते हैं। हालांकि यहाँ पर नीना ने उन्हें धोखा दिया था तो वो भी चाहते तो उसे वैसे ही छोड़कर वहां से भाग सकते थे, परंतु जो जैक नाम का बंदा था ना वो थोड़ा सा काइंड था और वो डिसाइड करता है कि वो नीना को इस तरह से छोड़कर नहीं जाएगा। तो वो एम्बर और जॉनसन से कहता है कि तुम लोग यहाँ से चले जाओ, मैं नीना को ढूंढ करके तुम्हारे पीछे आता हूँ। और ये बोल करके वो नीना को ढूंढने चला भी गया। कुछ दूर जा करके उसे नीना मिल भी जाती है जो कि एक गड्ढे में गिर गई थी। खैर गड्ढा काफी ज्यादा गहरा था, लेकिन किसी तरह से जैक अपना हाथ दे करके उसे बाहर निकालता है और उसके वेट की वजह से उसके शोल्डर पर एक छोटी सी इंजरी हो गई थी। खैर बाहर निकलते ही उन्हें पास से ट्रक की आवाज सुनाई देती है, जो कि ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, फादर ही चला रहे होंगे। तो वो दोनों उनसे बचने के लिए जंगल में भागते हैं और कुछ दूर भाग करके उनके सामने एक रिवर आती है। अब पीछे तो वो जा नहीं सकते, आगे रिवर है तो वो लोग रिवर में ही कूदने का डिसाइड करते हैं। यहाँ पर दूसरी तरफ एम्बर और जॉनसन जो है वो उनसे बच करके भाग रहे थे, परंतु गलती से वो उनके ही ट्रैप में फंस जाते हैं और हवा में झूलने लगते हैं। उन्हें झूलता देख करके वो म्यूटेंट फादर अपने बेटे के साथ वहां पर आता है और वो अपने बेटे से बोलता है कि चलो इस बार तुम इनका हंट करो, जिसके बाद वो बंदा एक ही तीर से उन दोनों के सर को आर पार कर देता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं जैक और नीना को जो किसी तरह से उस पेपर मिल में पहुंच गए हैं। खैर जब वो लोग पेपर मिल को चेक करने के लिए जाते हैं तो वहां पर उन्हें कई सारे व्हीकल्स मिलते हैं। दोस्तों ये व्हीकल्स कोई और नहीं बल्कि उन्हीं लोगों के हैं जिन्हें आज तक इन लोगों ने अपना शिकार बनाया। और ये यहाँ पर क्या कर रहे हैं ये आपको थोड़ी ही देर में पता चल जाएगा। खैर इतने में ही उन्हें अपना वाला ट्रक भी दिखता है जिसके अंदर से माइकल के रोने की आवाज आ रही थी। माइकल को प्रॉब्लम में देख करके अपना जैक जल्दी से उसे बचाने के लिए जाता है, परंतु जब वो अंदर पहुंचा तो उसने देखा कि वहां पर माइकल है ही नहीं। एक्चुअल में वहां पर तो एक वीडियो प्ले हो रही थी जिसमें माइकल रो रहा था और वो जो म्यूटेंट मदर थी वो उसे बहुत ही ब्रूटल तरह से मार देती है। यहाँ पहुंच करके उन्हें समझ में आया कि वो लोग एक ट्रैप में फंस गए हैं, अर्थात उन्हें यहाँ पर लाया गया है और वो कुछ सोच या समझ पाते इससे पहले ही वो म्यूटेंट वहां पर आकर के दोनों को पकड़ लेते हैं। कुछ देर के बाद जब नीना की आंख खुली तो वो देखती है कि वो म्यूटेंट के साथ बैठी हुई है। अब दोस्तों आप एक बार इमेजिन करो, आप उन लोगों के साथ में बैठे हुए हो जो लोग इंसानों को मारकर खाते हैं और कब आपको खा जाए आपको पता भी नहीं। तो सोचो नीना की क्या हालत हो रही होगी। और यहीं पर पास में ही उन्होंने जैक को बांध कर रखा था।
और उनके डिनर का टाइम भी हो गया है तो वो लोग अपना खाना खाने लगते हैं। परंतु जो नीना थी, उसे भी खाना दिया गया। लेकिन नीना इंसानी मांस कैसे खा सकती है? तो वो उस मांस को खाने से मना करती है, जिस पर वो म्यूटेड लड़का ज़बरदस्ती उसे वो मांस खिलाने लगता है। और दोस्तों, यहाँ पर हमें क्लियर होता है कि ये लोग उस कैबिन में नहीं, बल्कि इस पेपर मिल में रहते हैं। और ये जो कार्स थी, वो यहाँ पर इसीलिए थी क्योंकि ये लोग यहाँ पर रहते थे। और जिस किसी को भी मारते हैं, उसकी कार्स यहाँ पर लाकर रख देते हैं। खैर, यहाँ पर न सिर्फ़ इनका डिनर टेबल है, इसके साथ साथ इनका किचन भी यहीं पर है। और किचन में इनकी जो मेन मशीन है, वो है एक ग्राइंडर, जिसमें वो लोग मांस को पीसते हैं और पकाते वगैरह हैं। और जब वो म्यूटेड मदर मांस को उसमें डाल रही होती है, तभी उसके नीचे हम डेल को देख पाते हैं, जो कि ये सब कुछ देख रहा था। और वो उन लोगों को बचाने के लिए जब आगे बढ़ता है, तभी उससे कुछ आवाज़ क्रिएट हो जाती है, जिससे उन म्यूटेंट्स को समझ में आ जाता है कि इनके अलावा भी वहाँ पर कोई है। तो वो लोग तुरंत ही अलर्ट होकर के उसे ढूँढने लगते हैं। और जब वो लोग अलग अलग होकर के डेल को ढूंढ रहे थे, तभी वो उन म्यूटेंट ब्रदर और सिस्टर को डायनामाइट से उड़ा देता है। और फाइनली अब बचे वो म्यूटेंट मदर और फादर। वो उन्हें ढूँढने में टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा नीना और जैक के पास आता है। जल्दी से उन्हें आज़ाद करता है और वो लोग वहाँ से भाग पाते इससे पहले ही म्यूटेड मदर और फादर वहाँ पर आ जाते हैं। जिसके बाद वो फादर अपने बो की हेल्प से बहुत सारे एरो डेल की बॉडी में उतार देता है। परंतु दोस्तों, हम देखते हैं डेल एक बहादुर योद्धा की तरह अभी तक लड़ ही रहा था, पर शायद इस बार किस्मत उसका साथ देने के मूड में नहीं थी, क्योंकि इतनी ही देर में जो वो म्यूटेड मदर थी, वो एक कटीले तारों को उसके गले से लिपटा देती है और फिर उन तारों को पूरी पावर से खींचती है, जिससे अनफॉर्चुनेटली उसकी वहीं पर डेथ हो गई। खैर, ये दोनों अब आज़ाद हो गए थे तो अपनी जान बचाने के लिए भागते हैं। हालाँकि नीना तो बाहर आ जाती है, परंतु जैक गलती से उनके किचन में पहुँच जाता है। उसका पीछा करते करते वो म्यूटेड कपल भी वहाँ पर पहुँच जाते हैं, जो कि उसे ज़बरदस्ती उस ग्राइंडर में डालने की कोशिश कर रहे थे। जैक काफ़ी चीख रहा था और बाहर नीना उसकी चीख सुन पा रही थी और इस बार नीना पहले जैसा काम नहीं करती, वो उसे बचाने के लिए वापस अंदर जाती है, जिसके बाद वो अंदर जाकर के म्यूटेड फादर पर अटैक करती है और अपने मुँह से उनके गर्दन का एक मांस खींच लेती है, जिसके बाद वो म्यूटेड कपल दोनों मिलकर के उसे मारने की कोशिश करते हैं, परंतु इतने में ही वो एक बड़ा सा वुडन लॉक उन पर छोड़ देती है, जिसकी चोट की वजह से वो लोग खुद को संभाल नहीं पाते और सीधा उस ग्राइंडर में जा गिरते हैं, जिससे उनकी मौत हो जाती है। फाइनली अब सब कुछ ठीक हो चुका है तो वो दोनों एक कार लेकर के वहाँ से वापस शहर की तरफ़ जाने लगते हैं और मूवी के एंड में हम देखते हैं कि थ्री फिंगर अभी तक मरा नहीं है और न सिर्फ़ इतना ही, इसके बाद वो अपने ही मॉम के नवजात शिशु को फीडिंग कराने लगता है। उसे फ़ीड कराने के लिए वो मारा की फिंगर का यूज़ करता है। खैर, इसके साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। ऑब्वियस सी बात है कि इसका अगला पार्ट भी अवेलेबल है। तो अगर आप चाहते हो कि मैं इसका अगला पार्ट एक्सप्लेन करूँ तो नीचे comment में पार्ट थर्ड या फिर नेक्स्ट पार्ट ज़रूर लिख देना। अगर मुझे नेक्स्ट पार्ट के लिए 500 comment मिल जाते हैं तो उसके अगले ही दिन मैं इसका नेक्स्ट पार्ट आपके लिए अपलोड कर दूँगा। मूवी आपको कैसी लगी हमें नीचे comment करके ज़रूर बताना। ऐसे ही और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग मूवीज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मुझसे बात वगैरह करना चाहते हैं या फिर मुझे देखना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज कर दीजिएगा। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you, bye bye, signing off.